जय श्री राम, जय हनुमान जी। अपने सभी मनोरथ की पूर्ति के लिए या इच्छा प्राप्ति के लिए हनुमान चालीसा की 28वें नंबर की चौपाई का अगर जप किया जाए तो आपके सभी मनोरथ सिद्ध होते हैं और आपकी इच्छाओं की प्राप्ति होती है। बशर्ते आपके मनोरथ सार्थक होने चाहिए, सात्विक होने चाहिए और इच्छाएं दूषित ना हो, उसका दुरुपयोग नहीं करना है। चौपाई है, और मनोरथ जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे। इस चौपाई का जप आपको हनुमान जी के मंदिर में करना है, लेकिन अगर हनुमान जी के मंदिर में आप नहीं कर सकते, अपने घर में आप कर सकते हैं हनुमान जी की फ़ोटो के सामने। इसके लिए आप हनुमान जी के मंदिर से उनका सिंदूर लेके आवे, उनसे प्रार्थना करें कि हे हनुमान जी महाराज, मेरे मनोरथ सिद्ध करे, मेरी इच्छा की प्राप्ति करे, मेरी बाधाओं की मुक्ति करे। और फिर आप इस चौपाई की कम से कम ग्यारह माला जप करनी है। अगर मनोरथ बड़े हैं, अगर मनोरथ कठिन है तो आपको संख्या बढ़ानी होगी, इक्यावन या एक सौ एक माला की जप भी करनी पड़ सकती है। और तुरंत आप जप पे लग जाइए। हनुमान जी को संभव हो तो हर ग्यारह माला के जप के बाद एक कपूर जला के, कपूर जलाने से आपको मनोरथ सिद्धि के लिए शक्ति मिलेगी। और हनुमान जी के जो इष्ट है उनको कपूर मिलेगा तो वे प्रसन्न होंगे, वह आपकी मनोरथ सिद्धि के लिए आपकी सहायता करेंगे। हर माला के बाद आप अपने मनोरथ को हनुमान जी को बताते जाइए। समस्त आप जहाँ भी जप करेंगे हनुमान जी की फ़ोटो के समक्ष आप चमेली के तेल का दीपक अवश्य जलाइए। अगर चमेली का तेल ना हो तो घी का दीपक जलाइए या फिर तिल के तेल का दीपक, और हनुमान जी से प्रार्थना करते रहिए। यह आपको नित्य करना है। साथ ही साथ आप अपने मनोरथ की पूर्ति के लिए प्रयत्न भी करना है। ऐसा नहीं कि आप केवल हनुमान जी पे आश्रित हो जाए, कर्म तो आपको करना ही होगा। आप देखेंगे हनुमान जी की वो शक्ति है कि आपके समस्त मनोरथ धीरे धीरे पूर्ण हो जाएंगे। अगर मनोरथ किसी काल अवधि का हो, लंबा हो, तो आप प्रथम दिन ग्यारह, इक्यावन या एक सौ एक माला के पश्चात आप रोज कम से कम पाँच, सात, नौ या ग्यारह माला करते रहिए। इसी मंत्र की रोज नित्य करते रहिए। आप देखिएगा आपके मनोरथ जल्दी ही सिद्ध होंगे। जय श्री राम, जय हनुमान जी।